राधे राधे एवरीवन, आज की वीडियो में हम देखेंगे कि जितिया यानी कि जीवित्पुत्रिका व्रत की चौकी कैसे उठाई जाती है। तो देखिए, अगले दिन हमें चौकी उठानी है। अगले दिन सुबह पहले पूजा कर लेंगे, उसके बाद जब दिया शांत हो जाएगा तब हमें चौकी उठानी है। तो देखिए, यहाँ पर दिया शांत हो चुका है। अब हम सबसे पहले दिए को उठा लेंगे। दिए को साफ करके आप दोबारा पूजा में यूज कर सकते हैं। इसके बाद जो भी हमने भोग प्रसाद पूजा में चढ़ाया है, जैसे चने चढ़ाए हैं, मीठे पूड़े पूरी चढ़ाए हैं, फल चढ़ाए हैं, ये सभी हम सभी को प्रसाद स्वरूप बांट देंगे। तो आप ये बाहर सभी को प्रसाद स्वरूप बांट दीजिए। इसके बाद जो हमने दक्षिणा चढ़ाई है वो आप किसी को दान दे सकते हैं। आप पंडित को दान दे सकते हैं, किसी भी जरूरतमंद को ये दान दे सकते हैं। जो गणेश जी की मूर्ति है वो हम अपने मंदिर में वापस रखेंगे, तो ये गणेश जी को हम मंदिर में विराजमान कर देंगे। जनेऊ को अभी हम यहीं पर रखेंगे, चौकी पर ही। इसके बाद देखिए, जितने भी खिलौने आपने चढ़ाए हैं वो आप सभी बच्चों में बांट दें। आप ये घर के बच्चों को भी दे सकते हैं और बाहर जो बच्चे हैं आपके आस पड़ोस में जो बच्चे हैं उनको भी आप ये दे सकते हैं। इसके बाद जो जल का लोटा है वो हम सूर्य भगवान को अर्घ दे देंगे। इसके बाद देखिए, जिस कलश की हमने स्थापना की थी, तो कलश के ऊपर जो नारियल रखा है इसको आप तोड़कर और सभी में प्रसाद स्वरूप ये नारियल बांट सकते हैं। सभी लोग इसको प्रसाद स्वरूप ग्रहण कर लेंगे। आप चाहे तो आप नारियल को मंदिर में भी चढ़ा के आ सकते हैं। इसके बाद देखिए, पत्ते हम हटा देंगे कलश के ऊपर से और कलश का जो जल है इस जल के हमें पूरे घर में छींटे लगाने हैं। तो एक बार आप जो कलश में जो जल है इसके छींटे पूरे घर में लगा दें। उसके बाद जो इसमें हमने सुपारी और सिक्का रखा था उसे निकाल लें। इसको आप दोबारा पूजा में यूज कर सकते हैं। और जो जल है वो आप पौधों में सींच दें, यानी पौधों में आप ये सारा जल डाल दें। पहले एक बार आप कोई भी फूल या दुर्वा घास लेके इस तरह से पूरे घर में जल के छींटे लगा दें। उसके बाद आप इस जल को पौधों में डाल दें। तो इस तरह से हमें कलश उठाना है। अब हमें विसर्जन करना है। तो यहाँ पर विसर्जन करने के लिए हम किसी भी बर्तन में जल ले लेंगे। हमें इतना बड़ा बर्तन लेना है कि हमारी मूर्तियां अच्छे से विसर्जित हो जाएं। तो यहाँ पर देखिए, आप किसी भी बड़े से बर्तन में जल ले लीजिए। उस जल में हम थोड़ी सी रोली डाल लेंगे, थोड़ी सी हम हल्दी डाल लेंगे, थोड़े फूल हम उसमें डाल लेंगे और थोड़े अक्षत डाल लेंगे। तो ये कुछ जो पूजा की सामग्री की जो चीजें होती हैं ये आप जल में डाल लें। उसके बाद हम देखिए सबसे पहले जीमूतवाहन जी का विसर्जन करेंगे। तो दोनों हाथों से जीमूतवाहन जी की मूर्ति को उठाएंगे। जो जनेऊ है वो आप निकाल के रख लें। अगर आप नदी वगैरह में विसर्जित कर रहे हैं तो जनेऊ निकालने की जरूरत नहीं है, लेकिन घर में विसर्जित कर रहे हैं तो जनेऊ आप निकाल के अलग से रख लें और धीरे से इस तरह से हम जीमूतवाहन जी को विसर्जित कर देंगे। इसके बाद हम चील को विसर्जित करेंगे और फिर हम सियारन को विसर्जित करेंगे। तो इस तरह से घर पर ही हमें बहुत आसानी से विसर्जन करना होता है।
अगर आपके यहाँ नदी है या तालाब है तो आप वहां पर विसर्जित करके आ सकते हैं, लेकिन नदी तालाब नहीं है तो घर पर भी बहुत आसानी से आप इस तरह से विसर्जन कर सकते हैं। और देखिए विसर्जन के बाद एक दो घंटे बाद ही ये मिट्टी की मूर्तियां हैं पानी में घुल जाएंगी। उसके बाद आप इस पानी को पौधों में डाल सकते हैं। तो आपने जो भी पौधे वगैरह लगाए हुए हैं वहां पर आप इस पानी को उन पौधों में डाल दीजिए। अब हम देखिए जो हमने जनेऊ लिए हैं ये हम किसी भी मंदिर में पंडित को दान दे देंगे और उसके साथ ही जितने फूल पत्ते हमने पूजा में यूज किए हैं आप सभी को इकट्ठा कर लें, या तो आप इन्हें पौधों में रख दें ताकि इनका खाद बन जाए, और अगर आपके यहाँ पर कच्ची जगह है तो थोड़ा सा गड्ढा करके आप इनको भूमि विसर्जित कर सकते हैं। भूमि विसर्जित करेंगे तब भी इनका कुछ दिनों में खाद बन जाएगा, जो कि बहुत ही अच्छा रहेगा भूमि के लिए, और पौधों में भी इनका खाद बन जाएगा। पूजा में यूज की कोई भी सामग्री आप इधर उधर ना डालें, सभी को अच्छे से आप विसर्जित करें। और देखिए कुछ लोग पूजा की मूर्तियों को पीपल के पेड़ के नीचे रखाते हैं या नदी के किनारे रखाते हैं, ऐसे आप प्लीज ना करें क्योंकि इस तरह से हमारी मूर्तियों का अपमान होता है। आप या तो उनको जल में विसर्जित करके आए, अगर आपके आसपास कोई भी नदी तालाब नहीं है तो घर पर ही आप मूर्तियों का अच्छे से विसर्जन करें। उसके बाद देखिए जो भी हमने चावल यूज किए हैं इनमें आप थोड़े से चावल और डाल लें और किसी को भी ये चावल आप दान कर दीजिए। कम से कम इतने चावल जरूर दान करें कि किसी का एक समय का भोजन बन जाए। तो ये सभी चावल हम दान कर देंगे। जो कपड़ा है उसको आप साफ करके दोबारा पूजा में यूज करें और चौकी को भी हम दोबारा से साफ करके पूजा में यूज कर लेंगे। तो इस तरह से जितिया व्रत की हमें चौकी उठानी है। और मैं एक बार फिर बता देती हूँ कि जो भी सामग्री आपने पूजा में चढ़ाई है उसे इधर उधर ना डालें, बहुत अच्छे से हमें उनका विसर्जन करना है क्योंकि विसर्जन भी पूजा का ही एक पार्ट होता है। और चौकी उठाने की ये सरल विधि आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताना। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो, अगर वीडियो आपके लिए थोड़ी बहुत भी यूजफुल हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और हिंदू धर्म के तीज त्योहार देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।